दोस्तों फाइनली MI का नया स्मार्ट टीवी, बात करें Xiaomi का Mi QLED smart TV आ चुका है, जहां पे Xiaomi ने प्रॉपर तरीके से एक इवेंट लॉन्च किया था और बता दिया है ये टीवी आने वाला है 21 दिसंबर को फ्लिपकार्ट पे, एम आई डॉट कॉम पे, जहाँ पे बहुत लोग वेट कर रहे थे, जहाँ पे Xiaomi ने पहले एक ट्विटर पे एक क्वांटम लीप नाम से एक हैशटैग यूज़ किया था और एक वीडियो, एक क्लिप यूज़ की थी, जहाँ पे बहुत लोग वेट कर रहे थे कि Xiaomi का मे बी फिफ्थ सीरीज़ का स्मार्ट टीवी लॉन्च होगा, फाइव प्रो एंड फाइव। लेकिन दोस्तों यहाँ पे Xiaomi ने घुमा दिया और अपना QLED smart TV launch कर दिया, जो कि दोस्तों ये एक MI का फर्स्ट QLED smart TV launch हुआ है इंडिया में और ये इस साल के लास्ट मंथ में लॉन्च हुआ है। दोस्तों बहुत लोग, या बात करें बहुत लोग अभी खुश हैं, बहुत लोग मतलब कह रहे हैं कि अच्छा स्मार्ट टीवी लॉन्च हुआ है। लेकिन गाइस यहाँ पे कुछ लोग ये ऐसे भी हैं जो लोग सर्च कर रहे हैं यूट्यूब पर, गूगल पर कि अब MI versus OnePlus या बात करें MI versus Samsung, कौन सा स्मार्ट टीवी उनके लिए बेटर होगा सेम सेगमेंट में, सेम साइज़ में। तो गाइस आज का वीडियो इसी बेस के ऊपर है। अपनी वीडियो बात करेंगे हम MI versus OnePlus, जहाँ पे हम प्रॉपर तरीके से कंपेयर करेंगे, इसके प्राइस को चेक करेंगे, फीचर स्पेसिफिकेशन क्या मिल रहा है आपको स्मार्ट टीवी में। अगर आपको टीवी बाय करना है सेम सेगमेंट में, सेम साइज़ में, तो आपके लिए बेटर कौन सा होगा, MI या OnePlus। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, वैसे भी कोई भी कमेंट्स है प्लीज़ do comments. दोस्तों जो MI का जो टीवी है दोस्तों, ये है MI का QLED smart TV, जो कि एक फर्स्ट स्मार्ट टीवी लॉन्च हुआ है इंडिया में। दोस्तों उसका जो प्राइस है वो है पचपन हज़ार रुपये। एंड गाइस जो OnePlus का स्मार्ट टीवी है, OnePlus Q one smart TV, इसका दोस्तों प्राइस है बासठ हज़ार नौ सौ रुपये। तो गाइस यहाँ मेन चीज़ दोस्तों ये है कि जो प्राइस काफ़ी में काफ़ी फ़र्क मिल रहा है आपको, पूरे आठ हज़ार रुपये का आपको फ़र्क मिल रहा है, जहाँ पे MI का जो टीवी है दोस्तों वो काफ़ी सस्ता है एज़ कंपेरिजन OnePlus के स्मार्ट टीवी से। दोस्तों जो Xiaomi का जो टीवी, बेसिकली जितने Xiaomi के टीवी लॉन्च होते हैं, बेसिकली Xiaomi जो है अपने प्राइस को लेकर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। जितने स्मार्ट टीवी लॉन्च होते हैं Xiaomi के, वो काफ़ी सस्ते में, काफ़ी चीप प्राइस में लॉन्च होते हैं। लेकिन दोस्तों जो क्वालिटी होती है काफ़ी अच्छी होती है, जो features की बात करते हैं काफ़ी अच्छे features होते हैं इन स्मार्ट टीवीज़ के। तो गाइस यहाँ पे मेन दोस्तों जो मेन चीज़ दोस्तों, जो टीवी का जो साइज़ है वो बिल्कुल सेम है। MI का जो टीवी है वो भी पचपन इंच का साइज़ है, जो OnePlus का स्मार्ट टीवी दोस्तों वो भी सेम साइज़ में लॉन्च हुआ है। तो गाइस यहाँ पे जो साइज़ बिल्कुल सेम है, साइज़ में कोई फ़र्क नहीं है। अगर बात करें दोस्तों, ये एक फोर के स्मार्ट टीवी है, जितना भी आपको मिलेगा एक अच्छी क्वालिटी में कंटेंट मिलेगा, जो कि एक ultra H D four K quality एक टीवी है। तो दोनों का दोस्तों जो डिस्प्ले क्वालिटी बिल्कुल सेम है, कुछ फ़र्क नहीं है। इसके अलावा दोस्तों अगर मेन चीज़ अगर बात करते हैं, हम फर्स्ट थिंग बात करते हैं दोस्तों, जिसका डिज़ाइन है वो काफ़ी सिमिलर है। यहाँ मिलता है आपको 96% का मिलता है स्क्रीन टू बॉडी रेशियो, जो बिल्कुल सेम है, कुछ फ़र्क नहीं है। जो कि बहुत लोग चेक करते हैं कि डिस्प्ले कैसी है देखने में, या बात करें जो डिज़ाइन है वो कैसा है। तो गाइस जो MI का टीवी है या बात करें मतलब का स्मार्ट टीवी है, वो बिल्कुल सेम है, कुछ फ़र्क नहीं है इस डिज़ाइन में। दोनों की जो बेजल है दोनों ही स्लिम है। तो गाइस नेक्स्ट थिंग बात करते हैं दोस्तों, जो इसका रिफ्रेश रेट है गाइस वो है सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट, जो कि दोनों में ही सेम है, कुछ फ़र्क नहीं है। एंड गाइस मेन चीज़ दोस्तों ये है कि एक QLED smart TV जो कि क्वांटम डॉट फिल्टर मिलता है आपको स्मार्ट टीवी में। जो गाइस ये होता क्या है बेसिकली, गाइस ये होता है कि आपकी एलईडी की बैकलाइट में या बात करें एलसीडी के लेयर में इसके बीच में होता है दोस्तों ये क्वांटम डॉट का ऑप्शन होता है, जो बेसिकली आपके टीवी की जो डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी इंप्रूव करता है, जिसमें आपको अलग अलग पिक्चर मोड मिलते हैं। जब बात करें इसके ब्राइटनेस लेवल को काफ़ी हाई कर देता है। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा स्मार्ट टीवी जो कि इसलिए गाइस ये जो टीवी थोड़ा महंगा है क्योंकि ये QLED स्मार्ट टीवी है। तो इसके अलावा आपको मिलता है, यहाँ मिलता है आपको एम ई एम सी का सपोर्ट, जो बेसिकली करता है क्या गाइस ये करता है आपके टीवी में मोशन स्मूथनिंग का ऑप्शन ऐड करता है, जो आपके टीवी में काफ़ी ज़्यादा आपको जो क्वालिटी काफ़ी अच्छी इंप्रूव कर देता है आपके स्मार्ट टीवी में। इसके अलावा आपको मिलता है एच एल जी का सपोर्ट, यहाँ मिलता है आपको दोस्तों डोल्बी विजन मिलता है, एच डी टेन मिलता है आपको दोस्तों। इसके अलावा यहाँ मिलता है आपको एच डी टेन प्लस का मिलता है आपको ऑप्शन। तो गाइस यहाँ पे कहना ये होगा दोस्तों जो वीडियो क्वालिटी काफ़ी सेम है दोनों में ही, एम आई में भी सेम है और जो वन प्लस का स्मार्ट टीवी क्यू वन उसमें आपको सेम मिलती है। तो गाइस ये डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी सिमिलर है। तो गाइस ये चीज़ काफ़ी सही है क्योंकि आपको एक सस्ते प्राइस में जहाँ पे एम आई आपको सेम क्वालिटी का जो टीवी प्रोवाइड कर रहा है सस्ते प्राइस में, तो गाइस ये काफ़ी काफ़ी अच्छी मिल रही है आपको एम आई के स्मार्ट टीवी में। सो गाइस जो एम आई का जो टीवी आने वाला है इक्कीस दिसंबर को QLED स्मार्ट टीवी, ये आपको यहाँ आपको मिलने वाला है एंड्रॉइड टेन का ऑप्शन। एंड गाइस जो वन प्लस का स्मार्ट टीवी है ये आपको दे रहा है एंड्रॉइड नाइन। तो गाइस यहाँ पे एंड्रॉइड टेन काफ़ी अच्छा है क्योंकि ये एक लेटेस्ट वर्जन है, लेटेस्ट ओएस है, तो आपको मिल रहा है आपके स्मार्ट टीवी में। तो यहाँ पे दोस्तों ये चीज़ काफ़ी अच्छी मिलेगी आपको स्मार्ट टीवी में, जो कि आपको एक एंड्रॉइड टेन मिलने वाला है इन स्मार्ट टीवी में। तो गाइस यहाँ पे Xiaomi जो है, यहाँ पे हर कोई जानता है जो Xiaomi का जितने टीवी अब तक लॉन्च हुए हैं उन सब में जो ऑडियो क्वालिटी है वो पुअर लॉन्च हुई है, बहुत ही लो क्वालिटी की लॉन्च हुई है। तो गाइस यहाँ पे सेम फिर से वही काम किया है Xiaomi ने, अपने स्मार्ट टीवी में 30 वोट के स्पीकर ऐड किए हैं जो कि काफ़ी एक लो क्वालिटी के हैं। माना कि ये डॉल्बी एटमॉस स्पीकर है, लेकिन दोस्तों जो साउंड की जो वोट है वो बहुत ही कम है। तो गाइस अगर इसे आप कंपेयर करते हैं विद वन प्लस के स्मार्ट टीवी से दोस्तों, यहाँ वहाँ आपको मिलेंगे 50 वोट के स्पीकर। दोस्तों काफ़ी अच्छे स्पीकर हैं जो कि वन प्लस के हैं। और दोस्तों ये स्पीकर है ये टीवी के फ्रंट में है। तो गाइस अगर स्पीकर फ्रंट में या बॉटम में होते हैं तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी आती है, लेकिन दोस्तों जो एम आई का टीवी है उसके स्पीकर बैक में है, तो इट मीन्स जो साउंड क्वालिटी दोस्तों वो बहुत ही पुअर मिलेगी आपको उसके स्मार्ट टीवी में। तो गाइस यहाँ पे ऑडियो क्वालिटी जो है वो वन प्लस की काफ़ी अच्छी है एज कंपेरिजन एम आई के स्मार्ट टीवी से। तो गाइस इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं अगर रैम की एंड मेमोरी की। दोस्तों यहाँ आपको मिलेगी एम आई में मिलेगी दो जी बी की रैम एंड बत्तीस जी बी की स्टोरेज। दोस्तों जो वन प्लस का स्मार्ट टीवी यहाँ पे मिलेगा तीन जी बी की रैम एंड दोस्तों सिक्सटीन जी बी की मेमोरी। तो गाइस यहाँ पे अगर हम कंपेयर करते हैं कि आपके लिए बेस्ट कौन सा होगा, कौन सी रैम आपके लिए अच्छी होगी, दोस्तों यहाँ पे एम आई की जो रैम एंड मेमोरी है वो गाइस काफ़ी अच्छी है। दोस्तों आजकल जितनी भी एप्लीकेशन या आप इंस्टॉल करते हैं या आप गेम खेलते हैं दोस्तों आजकल एप्लीकेशन का जो साइज़ है काफ़ी बड़ा हो चुका है, तो इट मीन्स आपको काफ़ी अच्छा स्पेस चाहिए होता है। या बात करें आजकल बहुत आजकल एवरी मंथ बात करते हैं एक नया नया अपडेट आता रहता है आपके टीवी में, तो गाइस उसके लिए आपको स्पेस चाहिए होता है आपके स्मार्ट टीवी में। तो गाइस इसलिए जो एम आई का स्मार्ट टीवी ये आपको दे रहा है बत्तीस जी बी का स्पेस, जो काफ़ी अच्छा होगा आपके टीवी में। आप जितनी मर्जी एप्लीकेशन ऐड कीजिए, आप गेम ऐड कीजिए, तो आपको दिक्कत नहीं होगी स्पेस को लेके। तो गाइस यहाँ पे जो एम आई का टीवी है वो काफ़ी अच्छा आपको रैम एंड स्पेस दे रहा है एज कंपेरिजन वन प्लस के स्मार्ट टीवी से। सो गाइस ये फुली एक एंड्रॉइड बेस्ड स्मार्ट टीवी है, तो जितनी भी एप्लीकेशन होती है Netflix, Amazon Prime, गूगल, यूट्यूब होती है, आपको सब मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में ही सेम वर्क करता है। गाइस जो बात करते हैं इसकी रिमोट सिस्टम की, तो गाइस जो रिमोट है वो बिल्कुल सिमिलर है। जब बात करें दोनों में जो रिमोट के फंक्शन दोस्तों वो बहुत कम मिलेंगे। ये फुली स्मार्ट रिमोट है, फुली एक ब्लूटूथ रिमोट है, तो जितने भी हॉटकीज होती है आपको अमेजोन प्राइम आपको सब मिलेंगी। एंड गाइस जो दोनों का रिमोट है दोस्तों वो काफ़ी सिमिलर है, दोनों में ही बटन काफ़ी कम दिए गए हैं। एंड गाइस एक, एक रिमोट जो है वो कि ब्लैक कलर का है, एंड गाइस जो OnePlus का स्मार्ट टीवी है उसका रिमोट है दोस्तों वो है वाइट कलर का। तो गाइस रिमोट भी काफ़ी सिमिलर है, दोनों में कोई दिक्कत नहीं रिमोट सिस्टम को लेके। एंड गाइस इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं, यहाँ आपको मिलता है एम आई में तीन एच डी एम आई पोर्ट्स, दो मिलेंगे यू एस बी पोर्ट्स। एंड दोस्तों जो OnePlus का स्मार्ट टीवी है यहाँ मिलेंगे आपको चार H D M I ports and तीन यू एस बी पोर्ट्स। तो गाइस कहने का मतलब ये है जो एम आई का टीवी है वो काफ़ी सही स्मार्ट टीवी लॉन्च हुआ है एज कंपेरिजन OnePlus का स्मार्ट टीवी से। दोस्तों जो प्राइस है वो काफ़ी कम है। अगर आप चेक करते हैं डिस्प्ले वाइज दोस्तों, तो मैं कहूँगा अगर एज़ पर माई रिव्यू मैं अगर बताऊँ तो अगर आप फ्रॉम माई साइड तो you can go with M I smart TV, जहाँ पे आपको एम आई सस्ते प्राइस में एक अच्छी डिस्प्ले क्वालिटी दे रहा है जो काफ़ी सिमिलर है विद OnePlus के स्मार्ट टीवी से। एंड अगर आपको इशू है विद साउंड क्वालिटी तो guys you can buy a sound bar, जो कि आजकल जितने भी स्मार्ट टीवीज आ रहे हैं हर कोई बाय करता है साउंड बार अपने स्मार्ट टीवी के लिए। तो गाइज यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी आप नहीं देख सकते बाहर से, और आपको अगर ऑडियो में इशू है तो you can buy a single sound bar, तो आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन दोस्तों आपकी डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी नहीं है तो आपको दिक्कत होती है। तो गाइस यहाँ पे एम आई का टीवी काफ़ी अच्छा है एज़ कंपेरिजन OnePlus का स्मार्ट टीवी से, क्योंकि प्राइस काफ़ी कम है टीवी का, इसलिए काफ़ी अच्छा स्मार्ट टीवी आपको मिल रहा है एम आई का। तो गाइस आपको बाई करना है you can go with M I smart TV, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी रहेगी आपके लिए। जैसे आप कोई भी कमेंट्स है प्लीज़ डू कमेंट, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। टिल टाइम, जय हिंद।